हेलो दोस्त, स्वागत है आपका फिर आज एक नई वीडियो में। और आज की जो वीडियो होने वाली है वो हर वीडियो से बिल्कुल ही अलग होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो में ना हम आपको कोई अपडेट देना चाहते हैं, ना कि किसी फिल्म के बारे में बात करेंगे। आज हम बात करेंगे हमारे इस चैनल के बारे में, क्योंकि दोस्तों आज के दिन यानी कि इतने दिनों की मेहनत रंग लाई और मुझे एक थोड़ा सा लगा कि हाँ मैंने आज कुछ अचीव किया है, और वह थे वन थाउजेंड Subscriber. जी हाँ दोस्तों, हमने इस चैनल पर अपने एक हज़ार Subscriber पूरे कर लिए हैं। आप सबके सपोर्ट के कारण मैं आज ये दिन देख पा रहा हूँ कि मेरे एक हज़ार Subscriber पूरे हो चुके हैं और अब जो मेरे चैनल के ऊपर लिखा हुआ आ रहा है वह एक हज़ार Subscriber या फिर नौ सौ Subscriber या फिर थ्री डिजिट नंबर नहीं, अब वह वन के हो चुका है, यानी कि अब हम हज़ार पूरे हो चुके हैं। और उम्मीद करता हूँ आपका ऐसे ही सपोर्ट बना रहेगा और एक दिन हम एक लाख और शायद वन मिलियन भी कभी पार कर पाएँ। बस आपका सपोर्ट मुझे चाहिए रहेगा। तो चलिए बात करते हैं कि कितने दिन मुझे लगे और क्या-क्या चीज़ें मुझे देखनी पड़ी, थोड़ा मैं बताना चाहूँगा। और उन लोगों के लिए भी यह वीडियो बहुत खास होने वाला है जो कि अगर चाहते हैं कि वो यूट्यूबर बनना चाहते हैं, तो मैं बताता हूँ आपको, क्योंकि इस छोटी सी जर्नी में ही मैंने बहुत सारी चीज़ें देखी हैं और उससे मेरे को बताऊँ, उसमें मतलब एक चीज़ रहती है कि जो हमें करनी पड़ती है, उसके ऊपर बात करेंगे, वो टॉपिक पे बात करेंगे। तो बढ़ते हैं हम अपनी वीडियो की तरफ। और हाँ, अगर आप सच में अभी भी नए हैं, अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए। वीडियो पसंद आती हो हमारी, ऐसे फिल्मों अपडेट से जुड़े रहना चाहते हैं, फिल्म से जुड़े रहना चाहते हैं, क्या फिल्म रिव्यू, तो इसलिए भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए बात करते हैं मेन टॉपिक के बारे में। तो फाइनली दोस्तों मैं आपको बताऊँ, मैंने जो अपना ये चैनल स्टार्ट किया था यह किया था छः मई दो हज़ार बाईस, यानी कि आज से लगभग मैं कह दूँ तो सात महीने पहले की बात है। तो सात महीने पहले मैंने इस चैनल को ओपन किया और मतलब प्लानिंग बहुत टाइम से मैं कर रहा था। लगभग मैं कह दूँ दो हज़ार बाईस के स्टार्टिंग से ही मैं प्लान कर रहा था कि मुझे चैनल खोलना है और मुझे पता था कि मेरे को किस टॉपिक के ऊपर वीडियोस बनानी है, बट फिर भी मुझे ये डिसीजन लेते बहुत टाइम लग गया कि भैया अब मुझे जो है एक वीडियो बनानी है और अपलोड करनी है। तो दोस्तों मैं उसको उसमें लगभग चार महीना लगने के बाद कहीं जाके मैंने एक वीडियो अपलोड की जो कि छः मई के दिन मैंने अपलोड करी। और सच बताऊँ, वो वीडियो जब मैंने बना के कंप्लीट की थी, मुझे वो वीडियो बिल्कुल भी पसंद नहीं आई थी। मतलब ऐसा लगा था कि यार यह वीडियो अपलोड करने लायक नहीं है और मुझे थोड़ा शर्म लग रही थी या फिर ये कहें कि हिचक थी, अब आ, मतलब वो अपलोड करने का मन नहीं कर रहा था। बट दोस्तों कैसे तैसे मैंने अपलोड वो कर दी और फाइनली जब मैंने वो अपलोड की तो उसमें I think मुझे लगता है कि एक दो दिन में तो कोई व्यूज़ ही नहीं थे, चार पाँच व्यूज़ थे और जितने मैंने अपने ही लोगों को शेयर किया था उनके कुछ व्यूज़ थे। तो टोटल मिला के मैं कह दूँ तो दो दिन में वह व्यूज़ लगभग सौ डेढ़ सौ के आसपास पहुँच गए थे। बट मैं सच कहूँ तो मेरे लिए वह भी काफ़ी थे कि भैया किसी ने तो देखा और मेरे एक दो दिन में Subscriber लगभग सत्तर अस्सी के आसपास पहुँच गए थे, जिसके बाद का जो सफ़र था वो बहुत ही ज़्यादा खतरनाक लगा, मतलब बहुत ज़्यादा एक कहते हैं पेशेंस से भरा रहा। क्योंकि दोस्तों उसके बाद मेरे जितने भी लोग थे उन्होंने सब्सक्राइब कर लिया था, अब कोई Subscriber नहीं बढ़ रहे थे, बिल्कुल एकदम चैनल रुक सा गया था। और उसके बाद ये चीज़ मैंने डिसाइड किया था कि भैया अब ये जो करना है मुझे यहीं करना है और मैं कहीं अब स्किप नहीं करने वाला हूँ, क्योंकि मैंने ज़िंदगी में कुछ कुछ गलतियाँ की हैं और सबसे बड़ी गलती वही है कि मैं हर चीज़ को स्टार्ट करता हूँ और उसको अंजाम तक नहीं लेके जाता हूँ। पर दोस्तों इस बार मैंने ठाना था कि इस बार मैंने स्टार्ट किया यूट्यूब चैनल तो मैं पूरा का पूरा इसको ख़त्म करके ही मानूँ, यानी कि इसमें सक्सेसफुल होके ही मानूँ, चाहे मुझे एक साल लगे, दो साल लगे या पाँच साल लगे, बट मैं पूरा करने के बाद ही दम लूँगा। तो then उसके बाद मैंने फिर काम करना स्टार्ट किया और दोस्तों सच बताऊँ तो डेली के डेली मैंने हर एक वीडियो डाली है।
इनफैक्ट एक, एक, एक कभी कभी दिन तो ऐसे आए जब मैंने चार चार वीडियोस एक एक दिन में डाली और उसके साथ साथ मैं शॉर्ट्स भी डालता था। और सच बताऊँ तो शॉर्ट्स से मुझे काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट मिले। बट दोस्तों फिर यही चीज़ चलते गई और सच बताऊँ तो एक लगभग एक डेढ़ महीने बाद एक टाइम आया जब मेरी एक वीडियो थोड़ा हिट हुई और लगभग थ्री के के आसपास उसमें व्यूज़ आ गए, तो मुझे थोड़ा बूस्ट मिला। बट दोस्तों उसी के बाद फिर मेरी कोई भी वीडियो नहीं चली थी, मतलब थोड़ी सी भी कोई भी वीडियो नहीं चली और काफ़ी लगभग दो महीने तक मेरे बिल्कुल भी चैनल पर शायद डेढ़ सौ Subscriber रह गए और एक वीडियो चल रही थी जिसमें थोड़े बहुत वॉच टाइम आ गया था। ऐसा लग रहा था जैसे कि कुछ होगा ही नहीं। बट उसके बाद फिर दो तीन महीने बाद मैंने और मेहनत करने की कोशिश की, दो वीडियोस तीन वीडियोस डालने लगा दिन के। उसके बाद फिर मेरी दो से तीन वीडियोस एक बूस्ट हुई और काफ़ी अच्छा उस पर रिस्पॉन्स मिला, लगभग डेढ़ हज़ार उसमें व्यूज़ आए, एक दो वीडियोज़ और थी उसमें दो हज़ार तीन हज़ार व्यूज़ आए। तो वहाँ जाके फिर ये जो व्यूज़ के सिलसिले थोड़े स्टार्ट हुए और चार पाँच दिन बाद वो भी रुक गए और उसमें भी फिर व्यूज़ आना बंद हो चुके थे। फिर लगभग डेढ़ महीने ऐसी सिलसिला चला और उसके बाद मैं कहीं जाके बताऊँ आपको मेरी एक दो वीडियो फिर चलने लगी और उस टाइम काफ़ी ज़्यादा वीडियो चली। तो फिर वहाँ तक जो Subscriber हुए मेरे वो लगभग 500 के आसपास पहुंच गए थे और उस टाइम भी मुझे काफ़ी अच्छा लगा, बट तो मुझे नहीं लगा कि यह वैसे इस टाइप की वीडियो बना रही। और हाँ, आपको मैं पहले ही बता दूं यार कि इसमें मैं गिव अवे भी करने वाला हूं कि यानी 1000 Subscriber मेरे हो चुके हैं, मैं आपको उसके लिए कुछ देना चाहता हूं। और उसके लिए मैं क्या देने वाला हूं, मैं देने वाला हूं पठान मूवी की टिकट्स। अगर आपको पठान मूवी की टिकट्स फ्री में चाहिए तो आप मुझे कमेंट्स में बताइए कि आप मेरे को सपोर्ट कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, और मुझे सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। और कुछ भी आप comment में लिख सकते हैं जो भी आपको फील हुआ। तो उसके बाद जो भी रैंडमली मैं सेलेक्ट करूँगा कि रैंडमली सेलेक्ट हो जाएंगे कि किन को हमें गिव अवे देना है, और ऐसे पाँच लोगों को मैं पठान मूवी की टिकट बिल्कुल फ्री देना चाहूँगा। तो प्लीज़ आप comment में ज़रूर बताइएगा कि किस किस को पठान मूवी देखने जाना है। बाकी बात करते हैं हम आगे की। तो दोस्तों अब मैं बताऊँ आपको कि लगभग सात महीना बारह दिन बाद वो दिन आया जब मेरे 1000 Subscriber पूरे हो चुके हैं। और सच बताऊं आज मुझे बहुत खुशी हो रही है। मतलब हाँ, अभी मोनेटाइजेशन ऑन नहीं हुआ है क्योंकि मेरे वॉच टाइम जो हॉवर्स होते हैं वो कंप्लीट नहीं हुए हैं, बट दोस्तों एक दिन वो भी आएगा जब मोनेटाइजेशन भी ऑन हो जाएगा। बट दोस्तों 1000 Subscriber की खुशी काफ़ी ज़्यादा है। तो लगभग मैं बता दूँ मुझे ना लगभग सात सौ नहीं दो सौ बाईस दिन लगे हैं एक हज़ार Subscriber को पूरा करने के लिए। और किसी भी नॉर्मल एक चैनल को इतना टाइम लग जाता है, लगभग सात से आठ महीना। अगर आपका कंटेंट बहुत ही ज़्यादा अच्छा है तो हो सकता है आपका दो से तीन या चार महीने में आपका जो कंटेंट है या फिर आपका चैनल है वन थाउजेंड Subscriber तक पूरा हो जाए। पर दोस्तों जितने भी दिन मेहनत लगी, अभी और भी मेहनत करनी है, तो ऐसे ही बस आपका सपोर्ट चाहूँगा कि मुझ पर बना रहे और गिव अवे आपको ज़रूर मिलेगा। इसलिए comment में मेंशन करिएगा कि आप पठान मूवी देखना चाहते हैं या नहीं देखना चाहते। और प्लीज़ अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।